नमस्कार मित्रों, मैं आपका मित्र दीपक तनेजा आप सभी का स्वागत करता हूं आपके सबसे लोकप्रिय चैनल your Kaal Chakra में। मित्रों, आदरणीय उत्तरा दीदी के साथ आज हम medical astrology से जुड़े हुए विषय पे बात कर रहे हैं। रोग एवं ज्योतिष क्या संबंध है, इसके विषय में आज दीदी हमें बता रही हैं। मैं आप सभी के सहयोग से उनका स्वागत करता हूं। नमस्कार दीदी, आपका स्वागत है।
नमस्कार, नमस्कार दीपक जी। <clears throat> आज जो हमारा टॉपिक है वो वैसे तो दीपक तनेजा जी के विषय से जुड़ा हुआ है, वो इसके स्पेशलिस्ट हैं, लेकिन फिर थोड़ा बहुत मैंने भी पढ़ा हुआ है, तो मेरे को भी इनकी प्रेरणा से, कृष्णमूर्ति जी की प्रेरणा से आया कि थोड़ा सा इस पे एक जनरल चर्चा करते हैं हम लोग कि जब हम रोग के बारे में प्रेडिक्शन करते हैं तो हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए या कैसे हम उसमें थोड़ा सा निकाल सकते हैं कि भाई इनको किस तरह की बीमारी हो सकती है। तो इसमें कृष्णमूर्ति जी ने एक तो कुछ महत्वपूर्ण चीजें बताई हैं जिन पर हमें ध्यान देना अत्यंत आवश्यक है। इसका मतलब है कि रोगी को कभी भी निराशाजनक सच्चाई नहीं बतानी चाहिए। हालांकि मैं अभी अभी बता के हटी हूँ एक कंसल्टेंट को कि उसकी बीमारी कम ज्यादा, मैंने उसको इसीलिए ये बोल दिया कि कम ज्यादा हो सकती है लेकिन ठीक नहीं हो सकती। अब क्या करें, कुछ समझ में ही नहीं आता है। शनि की जो बीमारियां रहती हैं ना, वो लंबे समय तक चलती हैं, तो उसमें हम थोड़े परेशान हो जाते हैं लोगों को। जातक के भविष्य में आने वाले कष्टों के बारे में कभी न बताएं, तो दूसरा उन्होंने कहा है। तीसरा उन्होंने कहा है कि समय विशेष पर रोग होगा ऐसा कभी नहीं बताना चाहिए कि इस समय तुमको ये रोग होगा। और मृत्यु का भविष्य कथन तो कभी भी नहीं करना चाहिए। ये उन्होंने तीन चार पॉइंट्स हमें बताए, क्योंकि व्यक्ति के बारे में अगर हम खराब रोग संबंधी खराब पर बताएंगे तो आधा तो वो वैसे ही मृतप्राय हो जाएगा, उसकी निराशा आ जाएगी, काम करने की इच्छा, उसके जीव जीवित रहने की इच्छा ही खत्म हो जाती है। उनका ये भी कहना है कि ये एक बहुत ही गलती हमारी या अपराध होगा भयानक कि हम उसकी बीमारी के बारे में, जातक को उसकी बीमारी के बारे में निराशाजनक सच्चाई बताएं, क्योंकि इससे उसका मानसिक बल समाप्त हो जाएगा। वही जो मैंने अभी बोला है, उसको रोग से उबरने में मदद करता है मानसिक बैलेंस, मानसिक शक्ति।
और विशेष रूप से उन जातकों की kundli में जिनके चंद्रमा कमजोर या अकारक है, उनको तो बिल्कुल नहीं बताना चाहिए। हमेशा ये चीज तो मैं हमेशा करती हूँ कि जिनके चंद्रमा कमजोर हैं उनको उनकी बीमारी की सच्चाई के बारे में बहुत ज्यादा नहीं बताना चाहिए, अगर आपको समझ में भी आ रहा है तो। और ज्योतिष के विद्यार्थी को सदैव इस बात को ध्यान में रखना चाहिए कि यदि आप उत्साहवर्धक बात नहीं बता रहे उसको, तो कम से कम चुप ही रहना बेहतर है। ये एक चीज का बिल्कुल आप हमेशा ध्यान रखें। अब हम ये देखना चाहते हैं आगे चलकर कि रोग की प्रकृति को हम कैसे पता चलाएं कि क्या रोग हो सकता है। तो इसके लिए लग्न और लग्न के कारक ग्रह ही जो हैं ये बताते हैं कि व्यक्ति स्वस्थ रहेगा या रोगी रहेगा। लग्न और लग्न के कारक ग्रह जो भी हैं, जल्दी ठीक हो जाएगा या धीरे धीरे स्वस्थ होगा या बीमारी चलती रहेगी। तो हम उन्हें यही बता सकते हैं कि आप अपना काम भी करते रहेंगे, लेकिन थोड़ी सी स्वास्थ्य विषयक परेशानियां भी आपकी रहेंगी। अब हम आते हैं कि छठा भाव जो है वो हमारे स्वास्थ्य में गड़बड़ी बताता है, वह रोग बताता है जो आपको रोगी बनाता है। रोग की प्रकृति वहीं से पता लगती है। यह आवश्यक नहीं है कि व्यक्ति जब भी बीमार पड़े एक ही तरह की बीमारी उसको हो हमेशा। रोग की प्रकृति और रोग के कारक ग्रह जो हैं अपनी दशा अंतर्दशा के अनुसार उसके उसको रोग प्रदान करते हैं कि जो दशा चलती है और अगर वो रोग भाव से जुड़ा हुआ है तो कभी उसके अनुसार फिर अंतर्दशा के अनुसार रोग से जुड़ा रहना चाहिए लग्न और छठे भाव से, ये हमेशा ध्यान रखना चाहिए। अब सामान्यतया छठे भाव के अनेक कारक ग्रह होते हैं, ये चीज हमें ध्यान देनी चाहिए कि अनेक ग्रह जो हैं छठे भाव के कारक होते हैं और सभी ग्रह रोग दें ये भी आवश्यक नहीं है। कोई भी ग्रह छठे भाव का कारक होकर लग्न का कारक होगा तभी वह रोग का कारक बनेगा, नहीं तो वह कुछ और फल दे देगा। केवल छठा भाव रोग का कारक नहीं होता, उसके साथ लग्न जुड़ना चाहिए, वरना छठा भाव ऋण प्राप्ति, कठिनाइयां, अलगाव, अलगाव यहाँ पर जीवन साथी या पार्टनर से अलगाव, अलग अलग होना, या व्यापारिक भागीदार जो होता है उससे अलग होना आदि परिणाम मिलते हैं। इसलिए सही भविष्य कथन किस रोग, यह जानना आवश्यक है कि व्यक्ति किस रोग से ग्रस्त होगा और कौन सा ग्रह उसको रोगग्रस्त करेगा। तो यह छठे भाव के कारक ग्रह लग्न के यदि कारक हुए तो वो रोग प्रदान करेंगे। अन्यथा जैसे वो दूसरे भाव से का कारक भी होता है, छठे भाव का स्वामी या कारक ग्रह, तो वो व्यक्ति को पैसा दिलवाता है या लोन दिलवाता है, ऋण दिलवाता है। लग्न का कारक नहीं है तो चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। यदि छठे भाव का कारक ग्रह द्वितीय भाव के साथ और द्वादश भाव के साथ से जुड़ा होता है तो इसका तात्पर्य है कि जो भी ऋण उसने लिया है किसी से, उसकी हानि हुई या ऋण चुकाने में उसका धन खर्च हो गया, मतलब जैसे आया वैसे ही चला गया। पर यदि छठे भाव का कारक ग्रह लग्न और द्वादश भाव से जुड़ा हो, लग्न से भी जुड़ा हो और द्वादश भाव से भी जुड़ा हो, तो पक्की बात है कि जातक या तो बिस्तर पर रहेगा या एकांत में रहेगा या अस्पताल में अकेला रहेगा। बारहवां भाव जो है अस्पताल का भी है, एकांत का भी है, और लग्न से जुड़ गया और छठे भाव से जुड़ गया, तो ये परिणाम संभव है उस ग्रह की दशा अंतरदशा में। गंभीर और अचानक आने वाले रोगों के लिए अष्टम भाव के कारक ग्रहों का लग्न से संबंध देखा जाता है, जो सीरियस डिजीज है, जैसे कैंसर हम मान सकते हैं। उसमें व्यक्ति अपने ही जीवन में अनेक बीमारियों से ग्रस्त होता है, किंतु कौन सा रोग उसके जीवन का अंतिम रोग होगा। कई लोग बीमारी ग्रस्त होकर मरते हैं, लेकिन कई लोग कभी-कभी ऐसे अचानक भी हो जाते हैं, हार्ट अटैक जैसे। तो ये अंतिम रोग कौन सा होगा उसके जीवन का, वो अंतिम चरण में किस रोग से ग्रस्त होगा, ये हम आठवें भाव के उपस्वामी से, सबलॉर्ड, कृष्णमूर्ति जी का यही कहना है कि हम वहां के सबलॉर्ड से देख सकते हैं। जैसे आपने देखा होगा कि जुड़वा बालक एक ही लग्न एक ही अष्टम भाव में लेते हैं, किंतु उनका, उनकी मृत्यु अलग-अलग तरीकों से होती है। तो कौन से ग्रह इसके पीछे कारण होते हैं, ये केवल अष्टम भाव का सबलॉर्ड ही बता सकता है, ये हमें ध्यान रखना चाहिए। और इसके लिए एक ही उपाय है कि अष्टम भाव का सबलॉर्ड देखा जाता है, क्योंकि वो कस्प है और जो कुछ मिनटों में बदल जाता है, और उसके बदलने से प्रकृति, रोग की प्रकृति जानने में हमें मदद भी मिलती है और हमें सहायता भी मिलती है। तो हमें ये देखना चाहिए कि सबसे पहले तो हमें ये देखें कि छठे भाव का सबलॉर्ड, और इसके लिए सही जन्म समय का होना आवश्यक है। यदि सही, सही जन्म समय नहीं है उपलब्ध, तो आप छठे भाव का उपस्वामी यदि जानना चाहते हैं तो रूलिंग planets उसी समय के आप देख लें, उसी समय के जिस समय आपके मन में ये विचार आया है।
और जो महत्वपूर्ण उस समय के रूलिंग planets हैं वही आपको रहस्यात्मक रूप से ईश्वर इसमें मदद करेगा और वो आपको मदद कर देते हैं कि ये रूलिंग planets हैं और ये सिक्स्थ हाउस का सब लॉर्ड है और उसको मदद मिल जाएगी। ये हम देखना चाहते हैं कि हम किस तरह से रोग और राशियों को राशियों को और लग्न को या कि लग्न पर स्थित भाव, जो भी भाव है, जिस भाव से जुड़ा हुआ है, राशि और भाव, उसके हिसाब से हम किस किस प्रकार के रोग देख सकते हैं। हम सबसे पहले ये देखें कि मेष राशि और लग्न भाव, इन दोनों को हमें मिलाना चाहिए, देखना चाहिए। तो अगर मेष राशि लग्न भाव पर है तो हम किस तरह के रोग अनुमानित कर सकते हैं। उसमें है सिर दर्द की शिकायतें, नाक बहना, कोमा, ट्रांस में जाना, कई लोग समाधि में चले जाते हैं ना ऐसे बैठे बैठे, या फिर मस्तिष्क संबंधी रोग, सिर में चोट लगना, इंसोमीनिया और जलन संबंधी रोग, जलन लगती है कई जगह या दर्द होता है। इसके अतिरिक्त एक चीज का और ध्यान रखना चाहिए कि मेष राशि के सामने कौन सी राशि है। मेष राशि के सामने हमेशा तुला राशि आती है, तो तुला राशि और सप्तम भाव से जुड़े हुए जो रोग होते हैं वो भी हम अवश्य ही देख लें, ये चीज। तो इससे हमें सही अनुमान लगाने में मदद मिलेगी। दूसरा है वृषभ राशि और द्वितीय भाव, इसमें आ जाता है डिप्थीरिया, कंठ के रोग, हमारे गले से संबंधित है वो, एपिलेप्सी, गोटायर, गलगंड जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, गले में कुछ कुछ गांठें हो जाती हैं, मस्तिष्क के पिछले भाग के रोग, बैक साइड के, सर्वाइकल वर्टिब्रा। वृषभ राशि या द्वितीय भाव में स्थित ग्रह वृश्चिक राशि या अष्टम भाव को भी देखते हैं, अतः गुप्त रोग भी प्रदान कर सकते हैं। पाइल्स, फिस्चुला, कब्ज, अनियमित मासिक चक्र और उसकी समस्याएं। अब आती है मिथुन राशि और तृतीय भाव, गले संबंधी रोग, स्नोफीलिया, सूखी खांसी, pneumonia, bronchitis, pleurisy, asthma, pericardium, थोड़ा सा हार्ट के ऊपरी हिस्सा में जलन, हाथों में संक्रमण होना या टीबी। यदि यहाँ ग्रह स्थित है और धनु राशि या नवम भाव को देखेंगे ही सही, वो तो मिथुन राशि में होंगे तो, तो देखें तो कूल्हों, जांघों, चलने फिरने में दिक्कत और साइटिका या रूमेटिज्म ये भी होने की संभावना रहती है। वो ग्रह, अभी हम ग्रह के बारे में भी बातचीत करेंगे कि ग्रह खास खास किस तरह के रोग प्रदान करते हैं। कर्क राशि और चतुर्थ भाव, पेट में दर्द, गैस की परेशानी, वायु प्रकोप, अपचन, कफ, हिचकियां, ड्रोप्सी, पेट में पानी भरना, उदासी, विषाद, हाइपोट्रुंड्रिया, मतलब रोग का भ्रम होता है कईयों को कि मुझे ये बीमारी हो गई, ये बीमारी हो गई, ये परेशानी हो जाती है। हिस्टीरिया, पीलिया, गॉल ब्लैडर में पथरी, और इसके सामने वाली राशि जो मकर राशि है या दशम भाव को यदि ग्रह कुछ बैठे हुए देखते हैं तो मकर राशि के अनुसार त्वचा की बीमारियां, स्किन की डिजीजेस, पटेलवा या घुटनों की समस्या, एक्जिमा और लेप्रेसी या ल्यूकोडर्मा, <clears throat> रूमेटिज्म, ठंड लगना, फ्लू और नसों का दर्द या रक्त प्रणाली में गड़बड़ी। सिंह राशि एवं पंचम भाव, खून की उल्टी होना, धड़कन बढ़ना, धमनी का विस्तार हो जाना मतलब फैल जाना उसका, तंद्रा आना, क्योंकि सिंह राशि है और हार्ट से जुड़ी हुई है सीधी सीधी, बेहोश होना या स्पाइंस का मेनिंजाइटिस, रीढ़ की हड्डी का बुखार, विशेष रूप से बोन फीवर भी होता है ना, या फिर उसका मुड़ जाना या टेढ़ा हो जाना, धमनी का कड़ापन होना, एंजाइना का दर्द कईयों को होता है, अति रक्तता, रक्त अल्पता तथा सिंह राशि में स्थित अकारक ग्रहों की दृष्टि कुंभ राशि पर भी है तो टांगों में परेशानी, टखनों में परेशानी और अंग संचालन में दिक्कत, अर्थात वेरिकोज वेन्स। कन्या और राशि और छठा भाव, टैप वर्म, राउंड वर्म और हुक वर्म, ये तीनों तरह के कीड़े होने की संभावना रहती है यदि लग्न पर भी हो और छठे भाव पर भी हो, या छठे भाव पर हो कन्या राशि तो भी ये समस्याएं आ सकती हैं। कुपोषण का शिकार होना, और विशेष रूप से शनि यदि छठे भाव में होता है तो वो कुपोषित करता है। आज घर में होते हुए भी व्यक्ति नहीं खा पाता, भूख नहीं लगती या कुछ भी हो सकता है, और नहीं है तो फिर तो सवाल ही नहीं पैदा होता। टाइफाइड, कॉलेरा, अपेंडिक्स, दस्त या विटामिन डी, विटामिन की कमी। मीन राशि उसके सामने वाली राशि या छठा भाव पापग्रस्त हो तो पंजों और पैरों की उंगलियों में परेशानी होती है, पैरों में पानी भर जाता है, कहीं के स्वेलिंग हो जाती है ना पैरों में। तुला राशि सप्तम भाव, बहुमूत्रता, बार बार मूत्र आना, मूत्र का दबाव, गर्भाशय में जलन, ब्राइटस रोग, पीठ या कमर के निचले भाग में दर्द, एक्जिमा, त्वचा रोग, रक्तवाहिनी नलिकाओं में संक्रमण, किडनी, अपेंडिक्स, हर्निया और मेष राशि यदि पापग्रस्त हो तो उससे जुड़े रोग भी। सप्तम भाव तुला राशि है, वहां से मेष राशि को वो देखता है। सिर दर्द से जुड़े रोग भी। उनका अरे मेष राशि में तो कुछ भी नहीं है, वो तुला राशि में बैठा हुआ ग्रह उसको <laughs> देख रहा है। वृश्चिक राशि और अष्टम भाव, पेट के निचले भाग में संक्रमण, मूत्र नली और प्रजनन अंगों की तकलीफ है, विशेष रूप से रेक्टम में भी, कॉलन में या पोस्ट्रेट ग्लैंड्स की तकलीफ। इसके अलावा एड्रीनॉइड्स, वोम, ओवरीज और गुप्तांगों के रोग, मासिक धर्म की अनियमितताएं, ल्यूकोरिया, रैप्चर, रेनल स्टोन। इसके अलावा वृषभ राशि यदि वो पापग्रस्त करते हैं वहां स्थित ग्रह, तो उनसे जुड़े रोग, गले और मुख के रोग, नाक बहना। धनु राशि, नवा भाव, कूल्हों में संक्रमण, जांघों में फीमर की हड्डी, इलियम लोकोमोटर अटेक्सिया मतलब चलने फिरने में परेशानी। लोकोमोटर अटेक्सिया का मैंने एक मरीज देखा है, बहुत कष्ट पाके चलना फिरना लंगड़ाने से शुरू करके जमीन पे वो घिसटने तक आ जाते हैं, इतनी बुरी स्थिति है ये लोकोमोटर, क्योंकि पूरा हिप बोन हिप बोन कंट्रोल करता है आपका चलन, अंग संचालन। र्यूमेटिज्म, कूल्हों के रोग और मिथुन राशि यदि पापग्रस्त होती है तो श्वास और गले के रोग या कॉलर बोन का टूटना कभी कभी। मकर राशि और दशम भाव, त्वचा में परेशानी, पटेला या घुटने की हड्डी में समस्या, घुटना का कारक है मकर। एक्जिमा, लिप्रेसी क्योंकि स्किन के बीमारियों के कारक हैं, ल्यूकोडर्मा, र्यूमेटिज्म, अपचन, ठंड लगना, फ्लू और नसों में गड़बड़ी, रक्त प्रणाली में गड़बड़ी, कर्क या राशि से जुड़े रोग क्योंकि सप्तम भाव कर्क राशि है। कुंभ राशि और एकादश भाव, टखनों में परेशानी, अंग संचालन में दिक्कत, वेरिकोज वेन्स, टखनों का मुड़ना, ड्रोप्सी, पेट में पानी भरना, हृदय कार्य प्रणाली में गड़बड़ी। कुंभ राशि से सामने सिंह राशि है, इसीलिए हृदय में परेशानी होती है। हमने कईयों के देखा जिनके टांगों में परेशानी है, घुटनों में, उनके हार्ट में भी इफेक्ट आ जाता है। धड़कन बढ़ना, रीढ़ की हड्डी का बुखार और एंजाइना का दर्द। अब अंत में आती है मीन राशि और बारहवां भाव, पंजों तथा पैरों की उंगलियों में परेशानी, पैरों में खराबी, पैरों में पानी भरना, दवाई अधिक सेवन करने के कारण समस्याएं, दवाई भी अधिक खाएं या अधिक पीने के कारण भी समस्याएं आ जाती। कुपोषण के शिकार और कन्या राशि के पापग्रस्त होने से कारण पेट की झिल्ली के रोग, ये दोनों चीजें आपको परेशान करती हैं। अब हम ये देख लेते हैं कि जो हमारे ग्रह हैं वो भी किस तरह से हमें विभिन्न बीमारियां देकर प्रभावित करते हैं। ये हालांकि थोड़ा सा लंबा हो गया है, जैसे सूर्य है हमारे शरीर में स्थित वाइटल फ्लूइड को पूर्ण पर पूर्ण अधिकार रखता है और उससे हमें जीवन दान भी प्रदान करता है। इसलिए सूर्य का मजबूत होना kundli में, निष्पाप होना बहुत आवश्यक है और वो हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाता है। तो सूर्य का ये हमें ध्यान रखना चाहिए कि सूर्य को हम सर्वप्रथम हमारी kundli में देख लें कि वो कारक है और मजबूत भी हो, है ना। ये दोनों चीजों का अगर सूर्य कमजोर है, का, कारक है, तो आप समझिए आधी बीमारियां तो आपकी इम्यूनिटी की होंगी, मतलब कि हर समय आपको किसी ना किसी की कमी रहेगी इसमें। इसके बाद चंद्रमा आता है। चंद्रमा हमारे मन पर अधिकार रखता है और इसके साथ साथ पेट, गर्भाशय, ओवरीज, अंग संचालन पर भी अधिकार है। और चंद्रमा हमारे शरीर में बहने वाले सिनोवियल फ्लूइड, जिस, जिसको हम हिंदी में श्लेष, श्लेष, श्लेष्मा और तरल पदार्थ जो है बहने वाला श्लेष्मा, ये इन पर भी अधिकार है और मासिक धर्म की परेशानियां भी देता है, आंखों की परेशानी, स्तन संबंधी रोग या दिक्कतें और शरीर में स्थित जल का प्रभाव, ये चीजें हम चंद्रमा का ध्यान रखें। जब भी चंद्रमा हम किसी भाव में देखें और ये भी देखें कि वो किस भाव का स्वामी है, अकारक भाव, इसीलिए हमें छठा, आठवां और बारहवां भाव को हम अकारक कहते हैं स्वास्थ्य की दृष्टि से। लग्न से इनका जुड़ना स्वास्थ्य को कमजोर करता है। अब आता है मंगल। मंगल का रेड बोन मैरोज पर, हीमोग्लोबिन पर, रक्त में स्थित रक्त कणों, लाल कणों को पर अधिकार है, जो भोजन को शरीर के प्रत्येक भाग में ले जाता है और बचे हुए बेकार भाग को शरीर से निकालने में मदद करते हैं रक्त कण। शरीर के संतानोत्पत्ति के अंग, दुर्घटनाएं, जलना, बंदूक या रिवॉल्वर से चोट लगना, सर्जरी होना किसी भी तरह की या शल्य चिकित्सा, ये सभी का संचालन मंगल चलता है। हम जब भी किसी की सर्जरी होने की संभावना देखते हैं या कोई पूछता है तो हमें सबसे पहले मंगल को देखना चाहिए kundli में कि मंगल की दशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतर दशा, कुछ ना कुछ तो जुड़ा हुआ होता ही है, पक्की बात है। अब आता है बुध। बुध जो है हमारा श्वसन संस्थान, श्वास संबंधी रोग, सुषमना नाड़ी के प्रमुख भाग, वाणी का कारक है बुध। लोकोमोटर अटैक्सिया जो मैंने अभी आपको बीमारी बताई थी, अंग संचालन की गड़बड़ी, अंग टेढ़े मेढ़े पड़ते हैं, सीधे पैर नहीं पड़ते, हमेशा लड़खड़ाता रहता है व्यक्ति। नर्वस डिसऑर्डर, तो इसमें बुध भी काम करता है और शनि भी करता है। बहरापन, नाड़ी संस्थान की विकृतियां। अब आता है गुरु। लिवर लिवर की प्रॉब्लम जो है वो गुरु प्रदायित है। एड्रिनल की जो ग्रंथियां होती हैं, आर्टरीज की जो गणना होती है, चर्बी और मसल्स का पुनर्निर्माण गुरु करवाता है। इसके साथ साथ इसमें लिवर की प्रॉब्लम भी जो है गुरु देता है, ट्यूमर, कैंसर और किसी भी अंग का आकार बढ़ना, फैट कंटेंट और शक्कर का व्यर्थ होना, फिर वो हमारे शरीर में संचालित होती है। मूत्र में एल्बुमिन का जाना, रक्त में जहर घुलना और हाइपरमीनिया और एपिलेप्सी, ये गुरु के प्रमुख प्रमुख रोग हैं। अब आता है शुक्र। शुक्र जो है गले का, किडनी का, व्यायाम की कमी करना, लोग बाग व्यायाम नहीं कर पाते, और रक्त संचालन में धीमापन आ जाता है, बॉडी में जो ब्लड सर्कुलेशन है वो स्लो होता है, टॉन्सिल्स बढ़ जाते हैं, गुप्त अंगों के रोग, ये सब की परेशानी शुक्र विशेष रूप से देता है। अब शनि, गॉल ब्लैडर की हड्डियां, दर्दीले जोड़ों के दर्द, जोड़ों के दर्द होते हैं उनमें बहुत दर्द होता है, दांतों का एनिमल और दांत की हड्डियों का कड़ापन, उसका एनिमल भी परेशान करता है, चलने फिरने में धीमापन, पुअर डाइजेशन, डाइजेशन भी हल्का ही रहता है, और घाव हो जाते हैं या सर्दी लगती है, <clears throat> पुराने रोग, भय का रोग, भय, भय भी रहता है, सर्दी लगना, कभी विश्वास नहीं करना, किसी पर विश्वास नहीं कर पाते, या ये विश्वास भी नहीं कर पाते कि वो व्यक्ति वो ठीक हो जाएगा, और ऐसी मनोवृत्ति के कारण फिर वो ठीक नहीं होता, थोड़ी लापरवाही भी करता है और हमेशा निराशावादी रहते हैं, हड्डी वड्डी टूटने के भय भी रहते हैं, हड्डी टूटने का डर भी रहता है। अब हमें इसके बाद ये सब देख लेना चाहिए कि इन ग्रहों के खास खास रोगों के पश्चात कौन सा ग्रह रोग देने वाला है तथा वह किस राशि और किस भाव में स्थित है। साथ ही यह भी जानना आवश्यक है कि लग्न और छठे भाव के सूचक ग्रह किस ग्रह के नक्षत्र में हैं और कहाँ पर हैं, kundli में कहाँ पर बैठे हैं, ये हमें जरूर देखना चाहिए। और उसी के बाद इन सब बातों को ध्यान में रखकर ही हमें फलित करना चाहिए। और इसी प्रकार ये भी हमें देख लेना चाहिए कि एकादश भाव के कारक ग्रहों की दशा, अंतर्दशा कब चलेगी। यदि एकादश भाव के सूचक ग्रह पंचम भाव से भी जुड़े हुए हैं और उनकी दशा अंतर्दशा रोग कारक ग्रहों की दशा के बाद आती है तो व्यक्ति लगभग पूरी तरह से ठीक हो जाता है। लेकिन अगर ठीक होने के ग्रहों की दशा के बाद वापस रोग की, रोग के, रोग प्रदान करने वाले ग्रहों की दशा आती है तो वो ठीक होने में समय लेता है। तो इस तरह से ये बेसिक चीजें हैं जो हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए। अब हम एक kundli ले लेते हैं इसके साथ, हालांकि ये लंबा हो गया, ये चौबीस तीन छियालीस, उन्नीस सौ छियालीस का जन्म है इनका, मेल है ये, और सोलह पैतालीस मतलब पौने पाँच बजे झालावाड़ का जन्म है। ये सिंह लग्न के हैं। तो ये सिंह लग्न की kundli देख लीजिए, पंद्रह डिग्री सत्ताईस मिनट का है। शुक्र ही इनका सब लॉर्ड है। अब शुक्र को आप देखिए कहाँ बैठा हुआ है, उच्च का होके मीन राशि में, मतलब अष्टम भाव में बैठा हुआ है, देखिए। और सिंह राशि की क्या खासियत है? सिंह राशि का जैसा हमने अभी पढ़ा भी था, हार्ट से रिलेटेड, और अगर परेशानी होती है तो फिर पैरों से रिलेटेड या घुटनों से रिलेटेड या कुछ भी। तो अब हम आगे चलते हैं। जैसे ये कस्पल चार्ट है, इसमें हम इसलिए लिया है कि इसमें हम इनके ये देख लें कि सब लॉर्ड क्या है। अब अष्टम भाव का सब लॉर्ड यदि हम देखना चाहते हैं, ये छठे भाव का सब लॉर्ड है मकर, मकर राशि छठे भाव में, और ये छठे भाव में राशि लॉर्ड भी शनि है और नक्षत्र लॉर्ड भी शनि है। ये देखिए, ये छठा भाव हो गया। चंद्रमा नक्षत्र लॉर्ड है, शनि राशि वहां का स्वामी है और शनि ही वहां का सब लॉर्ड है। अष्टम भाव को यदि हम देखें तो अष्टम भाव में मीन राशि है जिसका स्वामी गुरु है और शनि नक्षत्र लॉर्ड है और राहु सब लॉर्ड है वहां का। और इसमें क्या है कि मीन राशि जो है वो एक तो अष्टम भाव का स्वामी है और एक पंचम भाव का स्वामी है, तो वो दोनों तरह के फल हमें देने की कोशिश करता है इस तरह से। और सूर्य का अष्टम में जाना ही डेंजरस है सबसे पहले तो, और लग्नेश होकर, और लग्नेश होकर इसका जाना अच्छा नहीं है, ठीक है। और इनका जो है, हाँ, ये अब हमारे, हम इनके सिग्निफिकेटर्स भी देख लेते हैं और दशा भी आ जाती है। तो इनकी बुध की महादशा में तो जन्म हुआ, बचपन में तो बुध की निकल गई, फिर केतु की आई है, केतु पंचम भाव में थी, ये ठीक रहे। फिर शुक्र की आई, शुक्र की दशा में भी इनका ठीक ठाक रहा, हालांकि अष्टम भाव में है शुक्र। देखिए अष्टम सबसे ज्यादा दिख रहा है, है ना, सबसे स्ट्रॉन्ग सिग्निफिकेटर शुक्र जो है अष्टम भाव का है और लग्न का सब लॉर्ड भी है। ऐसा है कि जन्म इनका बुध के नक्षत्र में हुआ, वृश्चिक राशि में है इनका जन्म, तो बुध की महादशा ठीक रही, बचपन में निकल गई इनकी, ये इससे मैं नहीं जोड़ रही, है ना। लेकिन उसके बाद बुध के बाद केतु आ गया, केतु बुध के बाद वापस केतु आया और फिर शुक्र आया, तो ये तीनों दशाएं लगातार आई। शुक्र चौ, केतु चौथे भाव का सिग्निफिकेटर है। फिर शुक्र की महादशा जो आई उसके बाद आई है आपकी, शुक्र के बाद सूर्य की आई, तो सूर्य जो है कायदे से अष्टम में तो चला गया है लेकिन वो बहुत कम गया है, चौदह डिग्री पर कस्प है उसका और वो दस डिग्री का है, तो वो अष्टम भाव के भी फल दे रहा है। और अगर अपन शनि को देखें जो इनके कारक हैं, जो इनके क्या हुआ था कि घुटनों में भी दर्द हो गया था इनके, घुटनों में चलने फिरने में। और इधर उसके पहले उनको एक बार हार्ट अटैक आ गया था काफी साल पहले, मेरा ख्याल सूर्य की महादशा में ही आया था। तो फिर इनके क्या हुआ कि सूर्य की महादशा जब आई उसमें तब से इनके हार्ट का कुछ थोड़ा सा प्रॉब्लम आया था, बहुत साल पहले की बात है, इतना मुझे ध्यान आ रहा है। और फिर इसके बाद इनके घुटनों में भी तकलीफ होने लग गई। अब घुटनों में तकलीफ हुई तो फिर इन्होंने डॉक्टरों के पास विजिट किया कि मुझे घुटनों में बहुत तकलीफ हो रही है, तो मुझे ऑपरेशन करवाना है घुटने का। तो डॉक्टरों ने मना कर दिया कि आपको हार्ट प्रॉब्लम है तो आपके घुटनों का ऑपरेशन नहीं हो सकता। तो उसके बाद ये किसी बड़े सिटी में चले गए प्राइवेट हॉस्पिटल वालों के पास कि भाई वो तो कर देंगे। तो वो प्राइवेट हॉस्पिटल वालों ने इनका इनको एडमिट भी कर लिया और एक घुटने का ऑपरेशन भी कर दिया। ऑपरेशन करके एक घुटने का किया, उसके बाद दूसरे का करने वाले थे, उसके पहले तो उनका हार्ट फेल हो गया। ये हुआ इनके साथ। तो ये इस पीरियड में इनकी जो डेथ हुई है ना, वो इस पीरियड में हुई है इनकी, इसमें तीन जुलाई के पहले पहले हुई है, नहीं तीन जुलाई के पहले दो हजार बाईस पिछले साल हुई है इनकी, तीन जुलाई तीस तीस जून या तीस जुलाई के आसपास हुई है। और इसमें जुपिटर जुपिटर, क्योंकि जुपिटर को भी अगर अपन देखते हैं ना तो ये भी पंचम और अष्टम भाव से जुड़ रहा है। तो पंचम और अष्टम भाव से जुड़ने का मतलब यही रहता है कि भाई ठीक भी हो जाएगा, लेकिन अचानक जो है इनको दूसरी जगह पे इनको जो हार्ट अटैक हुआ तो इनको डेड बॉडी ही इनकी फिर इनके प्रांत में आई। मोस्ट प्रोबेबली सर ये जो पीरियड है ना, इस पीरियड में कभी हुआ है शुक्र के अंतर में, शुक्र का।
बिल्कुल दीदी, उच्च का शुक्र है ना यहाँ पर इस kundli में, तो उस उस वजह से, क्योंकि शुक्र जो है इसमें अकारक टाइप का ही रिजल्ट देता है, बहुत अच्छा नहीं होता, सूर्य का मित्र नहीं है ना।
हाँ, और तो बलवान बना हुआ है। और ये देखिए गुरु का अंतर, गुरु की महादशा, गुरु का अंतर, फिर बुध का अंतर भी, प्रत्यंतर भी अच्छा नहीं है, ये देखिए है।
तो हाँ, बुध का भी ठीक नहीं है, वो भी अकारक है, प्रॉब्लम वहीं पर हुई है।
हाँ हाँ,
और उसके बाद जब डेथ का टाइम आया हुआ, शुक्र जरूर है।
शुक्र के प्रत्यंतर सूक्ष्म में चला है इनका, यही, हाँ यही सूक्ष्म, सूक्ष्म में ही आई डेथ, और उसमें उनकी अचानक हो गई, मतलब ऐसी कोई परेशानी नहीं हुई, बस ऑपरेशन।
और हाँ जी, हाँ जी। हम्म
और क्या है ना, वो ऑपरेशन बच्चे नहीं करवाना चाह रहे थे, तो वो असल में बोलते थे कि नहीं तुम तो करवाना नहीं चाहते, खर्चा नहीं करना चाहते, तो बच्चे जो है वो प्रेशर में गए उनको लेकर और उन, उनकी डेथ हुई।
हम्म। क्योंकि डॉक्टर्स ने बच्चों को तो सच बताया, इनको इनको ये बात नहीं मालूम थी कि ये इस एज में या इस स्थिति में नहीं कराना चाहिए।
वैसे पहले तो बताया हुआ था, तो वहां तो नहीं हो रहा था ना जिस जगह ये रहते हैं।
मैं नहीं, वो एक्चुअली आदमी एक ठीक हो गया तो दूसरे के समय में ये मान लेता है कि नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, वो डर।
नहीं सर, दूसरे दिन ही डेथ हो गई, दूसरे दिन ही तुरंत।
नहीं नहीं, जो पहला पहला तो ठीक हो गया था ना ऑपरेशन घुटने का।
हाँ, उसके अगले दिन ही उन्होंने कहा कि अब हमारे यहाँ नहीं करेंगे हम, आप दूसरे हॉस्पिटल में ले जाओ। वो ले जाते ले जाते तो रास्ते में ही हो गई उनकी डेथ।
अच्छा अच्छा अच्छा।
ये बात हो गई, तो इसलिए परेशानी हो गई।
हम्म हम्म।
तो ध्यान रखना चाहिए, इससे हमसे हमें कई बातें पता लग जाती हैं।
नहीं, मेरा वैसे भी दीदी अनुभव है कि जब कभी भी शुक्र का अंतर जो होता है इस ऐसे चार्ट्स में खास तौर पर मैं बोलूंगा, वो कई बार भी अच्छा नहीं होता, वो ठीक नहीं होता।
हम्म। हम्म हम्म।
जो हार्ट के पेशेंट्स हैं उनको शुक्र की दशा में, अंतरदशाओं में हमेशा सावधान रहना चाहिए, उन्हें रिस्क लेना नहीं चाहिए।
हाँ
तो वो एक बहुत बड़ा रीजन है। और आप जो बता रहे हो इसमें डेफिनेटली शुक्र का अंतर ही रहा होगा, उसी में डेथ हुई है।
जी बिल्कुल। तो इस तरह से इस व्यक्ति का अंत हुआ, उसका हमें दुख भी बहुत हुआ, लेकिन अब कुछ कर नहीं सकते। सिंगल लग्न है और सूर्य अष्टम में है, तो क्या करें। चंद्रमा भी कमजोर है, वो भी वृश्चिक का नीच का चंद्रमा है और वो व्ययेश भी है उनका। तो चंद्रमा भी कमजोर हो गया, लग्नेश भी कमजोर हो गया, और गुरु जो है वो अकारक है ही सही, पंचमेश है तो अष्टमेश है, जो सेवर होता है। एक्चुअली गुरु की शुभ दृष्टि और शुभ भाव से संबंध व्यक्ति को हमेशा बचा लेता है। तो इस तरह से अगर ये हो गई तो थोड़ी सी परेशानी होनी ही थी। लग्न खराब।
दीदी समय आता है तो सब कुछ हो जाता है, अपने आप ही कारण बन जाते हैं लोग। पहले सही निर्णय ले रहे होते हैं, फिर गलत निर्णय ले लेते हैं, क्योंकि समय आया हुआ है, तो ऐसी चीजें हो जाती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल सही है।
बहुत बढ़िया, मेडिकल की बहुत विस्तृत जानकारी, बहुत सारे विषय जो हैं मेरे ख्याल से सभी विद्यार्थी वर्गों के लिए बहुत लाभदायक रहेंगे। मैं अपेक्षा करता हूं कि सभी इसको आराम आराम से देखेंगे, नोट्स बनाएंगे। बहुत अच्छा वीडियो था।
हाँ, क्योंकि सर जिनको medical astrology में शौक होता है, आपके स्टूडेंट्स हैं बहुत से, उनको ये कृष्णमूर्ति जी की सलाह अवश्य ध्यान में रखनी चाहिए। <laughs>
नहीं, बिल्कुल ठीक है, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि जिनके लिए भी इंटरेस्ट का ये फील्ड है उनको बहुत आराम आराम से देखना चाहिए और बार बार इसको देखना चाहिए, मैं रादर कहूंगा, और उसके बाद नोट्स बनाने चाहिए, तो ये उनके लिए लाभदायक है।
जी जी। जी, मैं भी कितनी बार जी बिल्कुल बिल्कुल।
आदरणीय उत्तरा दीदी शिक्षा एवं कंसल्टेंसी दोनों सर्विसेज देती हैं। आपको कोई भी सर्विसेज चाहिए, उनका मोबाइल नंबर यहाँ मेंशन्ड है, आप उनको डायरेक्टली अप्रोच कर सकते हैं। इसी के साथ आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।
नमस्कार।